Hello friends, welcome back to my channel Neeta's Sewing Tutorials. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ simple kurti drafting. इस ड्राफ्ट को आप कुर्ती, टॉप्स या कोई भी अपर बॉडी गारमेंट बनाने के लिए फॉलो कर सकते हैं। इसके लिए रिक्वायर्ड मेजरमेंट्स हैं length of kurti, shoulder to bust point, shoulder to waist line, shoulder to hip line, shoulder width, arm hole round, chest round, bust round, waist round and hip round. और मेरे मेजरमेंट्स हैं। ये मैंने ड्राफ्ट पेपर लिया है जिसे फोल्ड कर लिया है। ये इसकी क्लोज्ड साइड है और ये इसकी ओपन साइड है। सबसे पहले मैं कुर्ती लेंथ मार्क करूँगी। ये आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। मेरे मेज़रमेंट में कुर्ती लेंथ है 36 इंचेस। इसमें मैं 1.5 इंच का सीम अलाउंस ऐड करूँगी तो आएगा 37.5 इंचेस। अब ऊपर की तरफ हाफ इंच का सीम अलाउंस लेकर एक लाइन ड्रॉ कर रही हूँ। ये हमारी शोल्डर लाइन है। इस लाइन पर मैं हाफ शोल्डर विड्थ मार्क करूँगी। मेरे मेज़रमेंट में शोल्डर विड्थ है 14 इंचेस, जिसका आधा होगा 7 इंचेस, तो यहाँ 7 इंचेस पर निशान लगा रही हूँ। और इसी लाइन पर मेजरिंग टेप को बिना उठाए मैं नेक विड्थ भी मार्क कर रही हूँ, जो मैंने 3 इंचेस ली है। अब शोल्डर विड्थ पॉइंट से 1 इंच नीचे की तरफ शोल्डर स्लोप पॉइंट मार्क कर रही हूँ। इस पॉइंट से हम नेक विड्थ पॉइंट को मिलाएंगे। यह शोल्डर स्लोप लाइन है। अब शोल्डर स्लोप पॉइंट से नीचे की तरफ आर्म होल लाइन ड्रॉ करूंगी, जिसकी लेंथ हमें हाफ आर्म होल राउंड के बराबर लेनी है। मेरे मेज़रमेंट में आर्म होल राउंड है 15 इंचेस, जिसका आधा होगा 7.5 इंचेस, तो मैं यहाँ पर 7.5 इंचेस पर मार्क करूँगी। अब इस लाइन से टच करती हुई इस प्रकार से एक लाइन ड्रॉ करेंगे। ये हमारी चेस्ट लाइन है। अब मैं सारे वर्टिकल मेजरमेंट्स मार्क करूंगी। सबसे पहले है शोल्डर टू बस्ट पॉइंट, जो कि मेरे मेजरमेंट्स में है 10.5 इंचेस पर। इसके बाद शोल्डर टू वेस्ट लाइन, जो कि मेरे मेजरमेंट में है 16 इंचेस पर। अब शोल्डर टू हिप लाइन, जो कि मेरे मेजरमेंट में है 23 इंचेस पर। अब इन पॉइंट्स को लाइन के थ्रू एक्सटेंड करेंगे।
अब मैं सारे राउंड मेजरमेंट्स मार्क कर रही हूँ। सबसे पहले है चेस्ट राउंड। इसके लिए चेस्ट राउंड का वन फोर्थ लेंगे। अब इसमें ईज़ ऐड करेंगे। मैं यहाँ वन इंच ईज़ ले रही हूँ। अगर आपको फिट या ज़्यादा लूज़ गारमेंट या कुर्ती पसंद है तो आप अपने अकॉर्डिंग ईज़ थोड़ी कम या ज़्यादा ले सकते हैं। मेरे मेज़रमेंट में चेस्ट राउंड है थर्टी थ्री इंचेस, जिसका वन फोर्थ होगा eight point two inches. Eight point two में वन इंच ऐड करेंगे तो आएगा नाइन पॉइंट टू इंचेस। तो मैं यहाँ नाइन पॉइंट टू इंचेस पर मार्क कर रही हूँ। बस्ट राउंड के लिए बस्ट राउंड का वन फोर्थ लेंगे। इसमें ईज़ नहीं ऐड करूँगी। मेरे मेज़रमेंट में बस्ट राउंड है थर्टी फोर इंचेस, जिसका वन फोर्थ होगा एट पॉइंट फाइव इंचेस। तो मैं यहाँ एट पॉइंट फाइव इंचेस पर मार्क कर रही हूँ। अब वेस्ट राउंड के लिए वेस्ट राउंड का वन फोर्थ लेंगे और उसमें वन इंच ईज ऐड करेंगे। मेरे मेज़रमेंट में वेस्ट राउंड है ट्वेंटी एट इंचेस, जिसका वन फोर्थ होगा seven inches. Seven plus one तो आएगा एट इंचेस। तो मैं यहाँ एट इंचेस पर मार्क कर रही हूँ। अब हिप राउंड के लिए हिप राउंड का वन फोर्थ लेंगे, जिसमें वन इंच ईज ऐड करेंगे। मेरे मेज़रमेंट में हिप राउंड है फोर्टी इंचेस, जिसका वन फोर्थ होगा ten inches. Ten plus one होगा इलेवन इंचेस। तो मैं यहाँ इलेवन इंचेस पर मार्क कर रही हूँ। अब मैं कुर्ती लेंथ वाली लाइन पर भी हिप राउंड के बराबर इलेवन इंचेस पर मार्क करूँगी, क्योंकि मैं यहाँ स्ट्रेट कट कुर्ती बना रही हूँ। अगर आपको घेर या फ्लेयर चाहिए तो इसे ज़्यादा लिया जा सकता है। अब चेस्ट राउंड पॉइंट को वेस्ट राउंड पॉइंट से स्ट्रेट रूलर से मिलाएंगे। अब यहाँ बस्ट पॉइंट को चेक करें। यह पॉइंट लाइन के अंदर या इस लाइन पर आना चाहिए। अगर यह लाइन के बाहर आता है तो इसका मतलब है आपको चेस्ट और वेस्ट पर थोड़ी और ईज लेनी पड़ेगी, नहीं तो कुर्ती बस्ट पर टाइट हो सकती है। अब वेस्ट लाइन पॉइंट से हिप लाइन पॉइंट को कर्व्ड रूलर से मिलाएंगे और हिप लाइन पॉइंट को फुल लेंथ पॉइंट से स्ट्रेट रूलर से मिलाएंगे। अब मैं आर्म होल्स ड्रॉ करूंगी। इसके लिए आर्म होल लाइन से अंदर की तरफ एक इंच पर मार्क करें और इस पॉइंट को शोल्डर स्लोप पॉइंट से मिला दें।
अब यहाँ पर वन इंच की तिरछी लाइन बनाएँ और अंदर वाले पॉइंट पर भी वन इंच की तिरछी लाइन बनाएँ। अब आर्म होल लाइन पर मिड पॉइंट मार्क करेंगे। मेरे मेज़रमेंट में आर्म होल लाइन की लेंथ है 7.5 इंचेस, तो मैं यहाँ पर 3.75 इंचेस पर मार्क कर रही हूँ। इसी तरह से अंदर वाली लाइन पर भी मिड पॉइंट मार्क करेंगे। अब मैं पहले back arm hole curve draw कर रही हूँ। अब फ्रंट आर्म होल कर्व इस तरह से ड्रॉ करेंगे। ये बैक आर्म होल कर्व है और ये फ्रंट। अब वन इंच का सीम अलाउंस मार्क करेंगे। अब फ्रंट नेक के लिए मैंने 6.5 इंचेस की नेक डेप्थ ली है। आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा ले सकते हैं। नेक विड्थ थ्री इंचेस है, इसलिए यहाँ से भी थ्री इंच की लाइन ड्रॉ करेंगे और एक बॉक्स बनाएँगे। यहाँ से वन इंच की तिरछी लाइन ड्रॉ कर रही हूँ। अब इस तरह गले का शेप दे दें। बैक नेक के लिए मैं वन इंच की नेक डेप्थ ले रही हूँ। अब इसे भी शेप दे दें। अब मार्किंग कंप्लीट हो चुकी है। अब पहले हम बैक पार्ट कट करेंगे। मैंने बैक पार्ट कट कर लिया है। अब इसे पूरा ओपन कर लें। अब फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल कट करेंगे। ये ड्राफ्ट का बैक पार्ट है और ये फ्रंट। अगर आप चाहें तो इसे बीच में से कट भी कर सकते हैं। आई होप कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे नए वीडियोस की नोटिफिकेशंस के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.